तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया है कि ट्रांसफॉर्मेशंस एंड एक्शंस क्या होते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि DAG एंड जो हमारा lazy evaluation है, lazy evaluation के बारे में थोड़ी सी बात की थी, लेकिन आज उसको और डिटेल में बात करेंगे क्योंकि हमेशा हमें क्यों और कैसे देखना होता है, ठीक है। तो lazy evaluation बात करेंगे और DAG कैसे बनता है उसके बारे में बात करेंगे। ये पिछले वाले वीडियो पे डिपेंडेंट होगा, तो अगर पिछले वाले वीडियो आपने ट्रांसफॉर्मेशन एंड एक्शंस नहीं देख रखे हैं तो आप लोग को दिक्कत आएगी, ठीक है। तो यहाँ आई बटन में आपको इधर या इधर लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख लेना कि ट्रांसफॉर्मेशन एंड एक्शंस क्या होते हैं, ठीक है। तो हम सीधा चलते हैं अपने Laptop के स्क्रीन पे और डिस्कस करते हैं कि DAG कैसे बनता है एंड जो हमारा lazy evaluation होता है वो कैसे होता है, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे आप अभी देख सकते हो कि हमने एक कोड का स्निपेट डाल दिया है और यहाँ पे टॉपिक का नाम दे दिया है, ठीक है। तो ये पहले हम समझ लेते हैं कि ये जो स्निपेट लिखा हुआ है ये वो क्यों लिखा हुआ है और वो कैसे हमें आगे lazy evaluation और DAG क्रिएशन को समझने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो देखो, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि जो हमारे जितने भी spark के जॉब होते हैं इसको हम समझ सकते हैं पूरा एक spark का एप्लीकेशन। इसको क्या बोलेंगे कि ये एक हमारा spark का एप्लीकेशन है, ठीक है। अब इस spark एप्लीकेशन में इतनी सारी चीज़ें हो रही है और यही है एक ट्रांसफॉर्मेशन एंड एक्शंस, ठीक है। तो हमारा जो कोड बना होता है वो पूरा ट्रांसफॉर्मेशन एंड एक्शंस से बने होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले DAG का फुल फॉर्म जान लेते हैं कि DAG मतलब होता क्या है। तो इसका फुल फॉर्म होता है directed acyclic ग्राफ। इसका मतलब होता है directed acyclic ग्राफ, मतलब ये साइकिल में नहीं जाएगा, ये लूप में कभी नहीं जाएगा, ये डायरेक्टेड होगा, साइकिल में नहीं होगा और ये एक ग्राफ होगा, ठीक है। अब directed acyclic ग्राफ हो गया DAG का मतलब। अब समझते हैं कि ये DAG कैसे बनता है। तो DAG जो हमारा बनता है वो क्या है कि जितने भी हमने ट्रांसफॉर्मेशंस लिखे हैं ना, उसी का ये एक ग्राफ बनाता है कि पहले ये काम करेंगे, उसके बाद ये काम करेंगे, उसके बाद ये काम करेंगे। तो इस तरह से हर एक जॉब का, हर एक जॉब, अब देखो यहाँ पे हमने क्या बोला, एक टर्म बोला जॉब। तो पिछले लेक्चर में हमने जॉब के बारे में भी बात की थी, थोड़ी सी बात की थी, आगे और भी बात करेंगे। तो जॉब, हर एक जॉब का अपना एक ग्राफ बनेगा, हर एक जॉब का अपना एक DAG बनेगा, ठीक है। अब ये DAG क्या होता है अभी तक हमने नहीं देखा है, बट इन एक्शन देखने वाले हैं बहुत जल्दी। एंड उसके बाद हमारा हो गया lazy evaluation के बारे में भी थोड़ा सा बात किया था कि जब तक हम एक्शन को हिट नहीं करेंगे तब तक ये जितनी भी ट्रांसफॉर्मेशंस है वो नहीं होगी। तो ये अब हम आज के इस लेक्चर में लाइव देखने वाले हैं कि ये कैसे नहीं होगी और ये क्यों नहीं होगी, उसके बारे में आगे बात करेंगे कि ऐसा थोड़ा सा यहाँ पे भी देख लेंगे, लेकिन आगे और ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे कि ऐसा क्यों करता है, ठीक है। तो चलिए देखिए, हम पहले यहाँ पे हम डेटा एक्सप्लेन कर देते हैं कि डेटा में क्या हो रहा है। तो डेटा में ये हमारा जो पोर्शन है वो रीड कर रहा है, ठीक है।
देन इसके बाद ये जो हमारा रीपार्टीशन है, यहाँ पे ये आप लोगों को पता होगा कि हमारा आ, ये हो गया वाइड डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन, तो ये एक तरह का ट्रांसफॉर्मेशन है, ठीक है, ये वाइड डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखो डॉट फिल्टर लगा हुआ है, अभी कोड नहीं समझ में आएगा कोई बात नहीं, ये एक नैरो डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन है, तो ये भी एक ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। यहाँ पे देखो अगेन एक फिल्टर लगा है, तो ये भी हमारा ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, ठीक है। और ये भी हमारा ये ग्रुप बाई है, तो ग्रुप बाई क्या है, एक वाइड डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन है, ठीक है, वाइड डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन है। और लास्ट में हमारा ये क्या है, एक्शन है। तो अभी तक पिछले लेक्चर सब समझ में आ रही होगी कि हम जो पूरा अपना एप्लीकेशन लिखते हैं वो या तो वाइड डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन होता है, या नैरो डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन होता है, या एक्शन होता है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है अभी तक, ठीक है। अब देखो ये DAG हमने अभी क्या बोला कि DAG जो बनता है वो फॉर ईच जॉब, क्या बनता है, फॉर ईच जॉब। अब पिछले वीडियो में मैंने ये भी बात करा था कि जॉब कब बनता है, ठीक है। तो हमारा ये जो फॉर ईच जॉब बनता है, अब जॉब कब बनता है, व्हेन एक्शन इज हिट, ठीक है। जब हम एक्शन को हिट करते हैं तो जॉब बनता है। अब यहाँ पे आप लोग खुद बताओ कि कितने एक्शन हुए हैं। देखो यहाँ पे एक्शन हुआ है, ये जो हमारा रीड मेथड है, ये जो हमारा रीड मेथड है वो भी एक एक्शन है। देन इन्फर स्कीमा जो है वो भी हमारा एक एक्शन है। तो यहाँ पे हमारा ये देखो ये एक्शन हुआ, ये एक्शन हुआ, यहाँ पे ये एक्शन हुआ। तो जितने सारे एक्शन होंगे उतने सारे जॉब बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक की कहानी अभी तक समझ में आ रहे होंगे। आज थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि ये सब मैं क्यों बता रहा हूँ। तो अब चलो ये बिल्ड कर लिया हमने कि हमारे ट्रांसफॉर्मेशंस लगे हुए हैं। ये एक फ्लाइट का डेटा है, तो पहले हम देख लेंगे कि हमारा डेटा कैसा दिखता है, और जैसे ही डेटा दिखेगा तो अब जो हमने अभी जितनी भी पॉइंट्स बताई है ना वो आगे जाके देखो कैसे कनेक्ट होगा। इसके लिए हमें चलना पड़ेगा डेटा ब्रिक्स नोटबुक में, वहाँ पर हर एक चीज़ों को करना होगा, और वहाँ से फिर हम इसके जो स्पार्क वेब यूआई, यहाँ पे एक चीज़ और टर्म आ गया यहाँ पे स्पार्क यूआई। तो स्पार्क यूआई सॉरी तो जो हमारा स्पार्क यूआई है वो हमारे एप्लीकेशन के स्टेटस को दिखाता है, वो भी हम देखने वाले हैं आज की इस वीडियो में। तो चलो अब हम चलते हैं सीधा डेटा ब्रिक्स नोटबुक पर, और वहाँ पे सारी चीज़ों को अब अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं और वहाँ पे दिखाते हैं कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हम आ गए हैं डेटा ब्रिक्स नोटबुक पे। अब यहाँ पे ये हमारा पूरा कोड है, मैं इसको वापस से रन कर देता हूँ। अभी आपने स्टार्टिंग वाली वीडियो देखी होगी तो वहाँ पे हमने फ्लाइट सीएसवी डेटा जो है हमारा उसको हमने कैसे डाउनलोड किया था और कैसे अपलोड किया था और कैसे रीड किया था, वो सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी कवर कर रखी है। तो ये वाला जो पोर्शन है आपको फर्स्ट वाला पोर्शन है, इसमें तो कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी नीचे में हो सकता है कि आपको फिल्टर वगैरह में थोड़ा दिक्कत आए, क्योंकि अभी हमने कभी पढ़ाया ही नहीं है ये।
बाकी उसका टेंशन नहीं लेना है। आज का जो प्रोसेस, आज का जो चीज़ है वो समझते हैं पहले। जब मैंने इसको रन किया तो यहाँ पे देखो फोर spark जॉब दिखा रहा है, ठीक है। अब spark जॉब फोर इसलिए दिखा रहा है क्योंकि फोर एक्शन को हिट किया गया है, ठीक है। अब फोर एक्शन को हिट किया गया। अब हमने क्या बोला था कि हर एक एक्शन पे एक जॉब बनेगा और हर एक जॉब का अपना DAG होगा। वापस बोलता हूँ, ये बात ध्यान से सुनना कि हर एक एक्शन पे एक जॉब बनेगा और हर एक जॉब का अपना DAG होगा, ठीक है। ये समझ में आ गया। अब देखो ये एक जॉब है, मतलब कि यहाँ पे एक एक्शन हिट हुआ है। अब इस एक्शन का एक होगा यहाँ पे हमारा DAG. तो हमने व्यू पे क्लिक किया, यहाँ पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये एक्सपैंड मोड में दिखेगा क्योंकि वहाँ छोटा दिख रहा था तो ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा था। तो देखो इसी को बोलते हैं DAG विजुअलाइजेशन। DAG मतलब directed acyclic ग्राफ। ये क्या कर रहा है कि जब हमने यहाँ पे एक्शन को हिट किया है, अब इसको हम क्लोज कर देते हैं क्योंकि नेक्स्ट टैब में खुला हुआ है। यहाँ पे देखो इस लाइन पे देखो हमने क्या किया, spark dot read dot C S V, इसको रीड करने के लिए बोला है। तो ये क्या कर रहा है, यहाँ पे स्कैन कर रहा है, जो भी इसको टेक्स्ट फाइल मिला है उसको स्कैन कर रहा है और फिर होल स्टेज कोड जनरेशन, यहाँ पे कोड जो जावा का बाइट कोड है उसको जनरेट कर रहा है। तो यही इसका काम है कि पहला स्टेप में, मतलब पहला जॉब में इसको इतना ही काम था तो इसने इतना ही काम किया, पहले फाइल को पार्स किया और उसका एक जावा बाइट कोड जनरेट करके दिया, ठीक है। यहाँ पे और भी बहुत सारे डिटेल्स है जो कि अभी हम नहीं देखेंगे, जैसे यहाँ पे टास्क है, टास्क कैसे जनरेट हो जाती है, स्टेज कैसे बन जाती है, वो सारी चीज़ें अभी नहीं देखेंगे। तो DAG का मतलब हुआ कि यही हमारा जैसे जैसे फ्लो लिखा हुआ है वैसे वैसे रन करेगा, ठीक है। अभी और आगे दिखाता हूँ कि देखो जब ये वाला रन किया तो इसमें हमारे कितने जॉब बनेंगे, एक बनेंगे इन्फर स्कीमा करने के लिए, क्योंकि जब भी आप बोलोगे कि जाओ हमारा जो डेटा है उसको रीड करके उसका स्कीमा पता करो, स्कीमा पता, स्कीमा भी आप लोगों को पढ़ा दिया है और स्कीमा कैसे बनाते हैं और स्कीमा क्या होता है, सारी चीज़ आप लोग को ऑलरेडी अब पता चल रही होगी। तो इन्फर स्कीमा जब वो करने जाता है तो उसको फिर से पूरा आ, कुछ पार्ट ऑफ फाइल्स को, मान लो दस रिकॉर्ड को, तो दस रिकॉर्ड को उसको पढ़ना पड़ता है और देखना होता है कि इस कॉलम में कौन सी डेटा टाइप फिट होगी, तो उसके लिए भी इसको रीड करना पड़ता है, मतलब कि वहाँ पे भी इसको एक काम करना पड़ता है, एक्शन करना पड़ता है, इसलिए यहाँ पे एक और जॉब क्रिएट होती है। तो इसी तरह से यहाँ पे अगर हम जॉब सेवन पे क्लिक करें तो यहाँ पे ये वाला जो व्यू अगर हम करेंगे तो यहाँ पे भी ये स्कैन कर रहा होगा टेक्स्ट को, और वहाँ पे ये क्या कर रहा होगा कि वहाँ पे इन्फर कर रहा होगा स्कीमा को। देखो यहाँ पे कर रहा है, इन्फर कर रहा है ये स्कीमा को, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं, इसको भी एक्सपेंड कर लेते हैं, इसी को बोलते हैं हम DAG.
ये देखो यहाँ पे पूरा आप लोगों को दिख रहा होगा कि इतना सारा प्रोसेस इसने किया है। अभी सिर्फ इतना समझते हैं कि स्कैन टेक्स्ट मतलब उसने टेक्स्ट को स्कैन किया है। एंड अभी मैप पार्टीशन, डीसीरियलाइज ऑब्जेक्ट ये सब नहीं समझते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में मेरा मकसद है कि आपको DAG विजुअलाइजेशन बताना कि DAG कैसा दिखता है, कैसे बनता है। यहाँ पे ये जो हमारा बॉक्स है और इसके एजेज हैं, मतलब ग्राफ में अगर आपने ग्राफ पढ़ी होगी तो ग्राफ में क्या होता है, एजेज होते हैं and vertices, yes and vertices होती है। तो वर्टिस ये हो गया हमारा और एज जो ये हमारा एरो है वो है, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं, अभी तक हमने देखा कि DAG कैसा दिखता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि lazy evaluation ये क्यों है, ठीक है। देखो यहाँ पे हमने बोला दो जॉब बनेंगे। अब देखो इसको ना हम आ, क्या करते हैं, तोड़ तोड़ के, मतलब ये पूरा कोड तो अभी एक आ, सेल में लिखा हुआ, अब इस कोड को हम छोटा छोटा चंक में चलाएंगे और वहाँ पे देखेंगे कि ये कैसे lazy evaluation है, ठीक है। तो देखो हम क्या करेंगे कि इसके फर्स्ट वाले पार्ट को, पूरा कोड को कॉपी कर लेंगे। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे टोटल चार जॉब है। अभी देखना मैं इसको रन करूँगा तो कितने जॉब दिखेंगे। जॉब मतलब अगेन बोल रहा हूँ जो एक्शन हिट हुई है। यहाँ पे देखो इसने दो जॉब बनाए, मतलब कि इसको दो एक्शन मिली है और उसने दो एक्शन से एक जॉब बना दिया। अभी तक आपने डेटा नहीं देखा है क्योंकि आप भूल गए होंगे पुराना डेटा कैसा दिखता है, तो मैं डेटा दिखाता हूँ पहले तो, क्योंकि डेटा देखेंगे तो चीज़ें ज़्यादा क्लियर होगी। ये देखो ये है हमारा डेटा। यहाँ पे हम ज़्यादा नहीं दिखाते हैं, कम दिखाते हैं। जितना इसमें अगर शो करेंगे तो ये ट्वेंटी बाय डिफ़ॉल्ट दिखाएगा और यहाँ पे जो नंबर डालेंगे उतना रिकॉर्ड हमें ये रिटर्न करेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे दिख रहा है कि डेस्टिनेशन कंट्री का नाम है, ये एक फ़्लाइट का डेटा है कि कहाँ से फ़्लाइट जा, मतलब ओरिजिन कहाँ से हुई, कहाँ पे जा रही है और वो कितने बार गई है। मतलब हो सकता है कि एक ही फ़्लाइट चार बार, पाँच बार, दस बार गई है, तो उसकी एक काउंट यहाँ पे है। तो ये तीन कॉलम है हमारा यहाँ पे, ठीक है। अभी तक यहाँ पे फ्लाइट डेटा को हमने रन किया, यहाँ पे दो spark जॉब बने हैं, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि हम इसको करते हैं ये वाला पोर्शन, ये क्या है, एक ट्रांसफॉर्मेशन है। और ट्रांसफॉर्मेशन को अगर मैं इसमें ऐड कर दूं तो आप बताना कि ट्रांसफॉर्मेशन में क्या एक नया जॉब क्रिएट होगा, होगा या नहीं होगा, आंसर बताओ। उसके बाद मैं इस सेल को रन कर देता हूँ। देखो यहाँ पे अभी भी दिखा रहा है टू spark जॉब, क्योंकि अभी तक हमने कोई एक्शन नहीं किया तो इसके ऊपर ये जो ट्रांसफॉर्मेशन लिखी थी वो कुछ नहीं हुई और यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये lazy evaluation कर रहा है, ठीक है। अभी एक और चीज़ बताऊंगा कि ये ऑप्टिमाइज भी कर रहा है, तो थोड़ा वेट करो और चीज़ों को समझो कि अभी ये वाले लाइन को कर, कर लेता हूँ।
अभी भी ये क्या है हमारा, हमने बताया था कि ये क्या है हमारा एक और ट्रांसफॉर्मेशन है, फिल्टर है जो कि नैरो डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन है। अगेन हम रन करेंगे, एक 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 करके अब रन करते जा रहा है। अभी भी देखो कि हमारा spark जॉब का काउंट नहीं बढ़ रहा है, ये टू का टू ही रह रहा है। अभी अब हमें पता चल गया है कि ये हमारे ट्रांसफॉर्मेशन है, ये दोनों भी हमारे क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन है, एक नैरो डिपेंडेंसी है, एक वाइड डिपेंडेंसी है। अभी तक भी मैं रन करूंगा, देखो अभी तक भी मैं रन करूंगा, जॉब में इंक्रीमेंट नहीं होगा। देखना यहाँ पे भी ये जॉब का इंक्रीमेंट नहीं होगा अगर हमारी थ्योरी सही है तो। देखो नहीं हुआ, दो spark जॉब ही हुआ, अभी तक कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ, मतलब कि इसको एक्शन मिल ही नहीं रहा है, तो ये आराम से बैठा हुआ है। lazy evaluation का मतलब यही होता है कि ये लाइन बाय लाइन रन करने की कोशिश नहीं कर रहा है। अभी तक इसने ना इस लाइन को रन किया है, लाइन नंबर सिक्स, एट, टेन और ट्वेल्व, इसने तीनों चारों में से कोई लाइन को रन नहीं किया। ये शांति से बैठा हुआ है, ये वेट कर रहा है कि जब तुम एक्शन हिट करोगे तभी हम काम करना शुरू करेंगे। इसी को बोलते हैं lazy evaluation. और यहाँ पे आप लोग को दिख भी रहा है कि दो spark जॉब से ये तीन चार आगे बढ़ ही नहीं रहा है, आगे बढ़ नहीं रहा मतलब कि ये कभी एक्शन हिट ही नहीं हुआ, ये कभी आगे काम ही नहीं कर रहा है। अगर जब तक ये इसमें अगर नया जॉब नहीं क्रिएट होगा तो उसमें हम व्यू में जाके आगे की DAG विजुअलाइजेशन अभी तक नहीं देख सकते। अब ये ऐसा कर क्यों रहा है, ये कर रहा है ताकि ये कोड को ऑप्टिमाइज करेगा। आप देखना कि कैसे ये कोड को ऑप्टिमाइज किया है वो भी दिखाता हूँ। तो ये रहा हमारा लास्ट लाइन, ये सॉरी इस लाइन को इस लाइन को हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, लास्ट लाइन। अब ये लास्ट लाइन है हमारा एक्शन, एक्शन जैसे ही हिट करेंगे हमारा जॉब क्रिएट होगा, ठीक है। ये देखो सीधा हो गया दो से चार जॉब। एक जॉब अभी मेरे को भी नहीं समझ में आ रहा है कि आ, हमने एक ही आ, हिट किया यहाँ पे, आ, क्योंकि सारे ट्रांसफॉर्मेशंस थे, हमने एक ही एक्शन हिट किया, बट हमारे दो जॉब spark जॉब क्रिएट हुए हैं। ये मेरे को भी अभी नहीं समझ में आ रहा है, अगर मुझे समझ में आएगा तो मैं बताऊंगा, अभी के लिए तो मैं भी कंफ्यूज ही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इसने चार जॉब कर दिए, मतलब कि अभी तक इसने आराम से बैठा हुआ था और जैसे ही इसको एक्शन मिला इसने कोड को रन कर दिया। इसी को बोलते हैं हम lazy evaluation. अब देखो कि ये इसने ऐसा किया क्यों, तो हमेशा जानते हैं कि spark कोड को ऑप्टिमाइज करता है। अब ये इंटरनली ऑप्टिमाइज कैसे करता है वो देखते हैं। देखो हमने क्या बोला था इसको, हमने जानबूझ के बोला कि एक फिल्टर करो जिसमें कि तुम्हें डेस्टिनेशन का कंट्री जो है यूनाइटेड स्टेट है, मतलब कि हम इंडिया से या कहीं से भी कहाँ जा रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट में जा रहे हैं, मतलब कोई भी कंट्री से यूनाइटेड स्टेट में आ रहे हैं, ठीक है।
उसके बाद देखो अगले हमने डेटा फ्रेम का नाम भी प्रॉपर दिया है, यूएस इंडिया डेटा, मतलब कि हमारे को ऐसे डेटा को रिकॉर्ड निकालने हैं जो कि इंडिया से गया है यूएस के लिए या फिर सिंगापुर से गया है यूएस के लिए। अगर आइडियली ये पाइथन का कोड होता या नॉर्मल कोई सा भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कोड होता तो पहले ये रन होता, उसके बाद ये रन होता, करेक्ट। लेकिन अब हम देखते हैं कि ऐसा नहीं हुआ है और उसको दिखाने के लिए हम चलते हैं अपने जॉब्स के अंदर। जॉब्स के अंदर जाएंगे, लास्ट वाले स्टेज में इसने रन किया, लास्ट वाले जॉब में इसने रन किया है, तो यहाँ पे हम इसको कर देते हैं एक्सपैंड। यहाँ पे हम देखते हैं पहले DAG, और DAG में सिर्फ जाएंगे फिर एसक्यूएल में कि इसने एसक्यूएल का कैसा क्वेरी बनाया है ऑप्टिमाइज करके। यहाँ पे इसने स्कैन किया है डेटा को, ये वाला पोर्शन जो है ना, ये जो ग्रेड आउट वाले होते हैं वो स्किप कर रहा है, मतलब बेसिकली इसने पिछले स्टेप में ही क्रिएट ये कर लिया था, ये वाले पोर्शन को कैलकुलेट कर लिया था, तो ये वापस कैलकुलेट नहीं करेगा, उस वाले पोर्शन को स्किप कर देता है। तो ये भी इंटेलिजेंटली करता है कि इसको पता है कि हमने ये काम कर लिया तो इसको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है, और अगर उसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है तो उसको स्किप कर देगा, ठीक है। अब हम चलते हैं कि देखो हमारा ऑप्टिमाइजेशन में इसने क्या किया है। ओके, ये हमारा क्वेरी है, देखो इसने यहाँ पे क्या किया है, ऐसे एग्रीगेट किया है, फिल्टर किया, ये देखो फिल्टर में देखो क्या ऑप्टिमाइजेशन लगाया है इसने। यहाँ पे देख सकते हो कि फिल्टर में इसने क्या किया है, ये किया है कि पहले इसने ऐसा किया कि is not null destination country, पहले तो वो चेक कर लिया कि नल तो नहीं है, एंड उसके बाद उसने क्या लगाया है कि destination country equal to United State and अब देखो यहाँ पे इसने खुद ही कोड को ऑप्टिमाइज कर दिया। आइडियली क्या होना चाहिए था, पहले यूनाइटेड स्टेट वाली फिल्टर हो जानी चाहिए थे, उसके बाद हमारा दूसरा कोड रन होना चाहिए था, करेक्ट, क्योंकि हमने दो डेटा फ्रेम बनाए थे। लेकिन इसने क्या किया, उन दोनों को कंबाइन कर दिया। कंबाइन करके इसने क्या बनाया, destination country name equal to United State रखा, एंड हमने अगली बार क्या बोला, एंड ओरिजिन नेम जो है वो इंडिया हो, और उसके बाद और भी लगाया, उसके आगे और भी लगाया, और ओरिजिन कंट्री नेम जो हो सिंगापुर हो। तो इसने क्या किया, कोड को हमारे ऑप्टिमाइज कर दिया। अब हम चलते हैं वापस से कोड पे। देखो इसने क्या किया, इन दोनों स्टेप को कंबाइन कर दिया और एक बार में ही कैलकुलेट कर लिया। अब इससे क्या हुआ कि इसका दो बार प्रोसेसिंग इसको करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, एक बार पहले फिल्टर नहीं करना पड़ा, फिर से वापस इसको फिल्टर दूसरी फिल्टर नहीं लगानी पड़ी। तो ये इंटरनली कोड को ऑप्टिमाइज कर रहा है। और ये ऐसा क्यों कर पा रहा है, क्योंकि lazy evaluation है। इसका मतलब कि lazy evaluation हमें ये बोल रहा है कि आपको जितना कोड लिखना है, जितने भी ट्रांसफॉर्मेशंस लिखने हैं वो लिखते जाओ, हम लास्ट में उसको ऑप्टिमाइज करके और आपका कोड को रन करेंगे। और ये जो जैसे फिल्टर वगैरह है ना, फिल्टर वगैरह को predicate push down and projection pruning, इन सब आ, सारे टर्म्स आते हैं जो कि हम आगे पढ़ने वाले हैं कि अगर हम पहले ग्रुप बाई लगा देते हैं देन फिल्टर मारते हैं तो ये चीज़ों को हटा के हमें कुछ कुछ चीज़ों को करके देता। मतलब अभी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, नहीं तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि मैं अभी क्या क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो वापस चलते हैं हम अपने टॉपिक पे। तो हम आ गए हैं अपने वापस से स्क्रीन पे जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। तो DAG हम हमने देख लिया कि कैसे वो हर एक जॉब का DAG बना रहा है एंड lazy evaluation करने से क्या हमें एडवांटेज हो रहा है एंड lazy evaluation ये कर कैसे रहा है। बार बार देख रहे थे ना, मैं एक एक स्टेप रन कर रहा था। पहले हमने यहाँ पर रिपार्टीशन रन किया, देन फिल्टर रन किया। ये इन सारी चीज़ों के रन होने से भी हमारा कोई भी जॉब में इंक्रीमेंट नहीं हो रहा था। तो वहाँ से हम समझ रहे थे कि ये lazy evaluation है, ये आराम से बैठा हुआ है। हमारे जो भी हमने ट्रांसफॉर्मेशन दिया है वो रीड तो कर रहा है, लेकिन उसको आगे अभी कुछ भी प्रोसेस नहीं कर रहा है, उसको ऑप्टिमाइज़ करने के लिए बाद में वो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से DAG को हमने बता दिया, हमने lazy evaluation को बता दिया। Spark यूआई, spark यूआई का मतलब वही जो हम यूआई पे जाके देख रहे थे चीज़ों को, बेसिकली इसको बोल रहे थे हम spark यूआई। अगर कोई आपको बोलता है कि spark यूआई क्या होता है तो इसी को बोलते हैं spark यूआई। इसको अभी डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है, इसमें बहुत सारे टैब है, जॉब, स्टेजेस, इन्वायरमेंट, एग्जीक्यूटर, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो पढ़ेंगे आगे चल के। लेकिन अभी के लिए हम ये देख लिए कि spark यूआई हमारा ऐसा दिखता है। एंड देन लास्ट में ये हमने जो बना ये स्क्रीनशॉट लिया है वो देख सकते हो कि इसने क्या किया है, ऑप्टिमाइजेशन किया है। ऑप्टिमाइजेशन ये इसीलिए कर पा रहा है क्योंकि ये लेजिली इवेल्युएटेड है, ठीक है। तो इस तरह से आज के इस लेक्चर को छोटा रखते हैं। वैसे तो इसको दो चार लाइन में भी बताया जा सकता था, लेकिन मैं चाहता था कि आपको जितना लो लेवल पे जाके समझ में आ जाएगा, उसके बाद आपको हर एक डाउट जो होगा ना वो बिल्कुल बचेगा ही नहीं। तो मेरा यही एम रहता है हमेशा कि मैं इस तरह से पढ़ाऊँ कि आपको कोई भी डाउट बचे ही ना। बिल्कुल आप डेटा लेवल पे जाके देखो, यहाँ पे देखें ना ट्रांसफॉर्मेशन कैसे लगा रहा है। अगर आगे आपसे जाके कोई पूछेगा कि lazy evaluation क्यों करते हैं, आप इतने डिटेल में आंसर दे पाओगे कि आपको मतलब इंटरव्यूअर भी खुश हो जाएगा और आपको भी लगा कि हाँ हमें कॉन्फिडेंस है कि lazy evaluation कैसे होता है और क्यों होता है, ठीक है। ऑप्टिमाइजेशन कैसे होता है, अभी ऑप्टिमाइजेशन में तो बहुत सारी चीज़ें आनी है, अभी तो ये सरफेस भी नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।